परिक्षा किंद्र के अंदर प्रवेश भी नहीं करने दिया जा रहा है जिससे परिक्षार्थियों ने आप्रोशित होकर काफी हंगामा किया और परिक्षा से वंचित परिक्षार्थियों ने पुना परिक्षा करवाने की मांग की तो खबर मदुबनी की जहां बिहार पुलिस परिक्षा की अभियर्थियों ने जम कर हंगामा किया बता दे कि प्रशासन पर अभियर्थियों नहीं यारोप लगाया है कि प्रशासन सयोग नहीं कर रहा है उन्हें परिक्षा केंद्र में प्रवेश नहीं करने दिया जा रहा है इसके साथ ही जब वो टाइल समय पर पहुंच रहे हैं उसके बावजूद भी प्रशासन उनसे न नहीं करने दिया जा रहा है तो यह सबी आरोप लगाते हुए अज अभी अर्थियों ने जम-कर परिक्षा-केंद्र्वाने की मांगी है तो खवर-दु-बनी से हैं जहां बिहार पुलिस परिक्षा परिक्षा देने परिक्षार्थियों ने जम कर हंगामा किया और परिक्षा केंद्र पर जम कर प्रदर्शन किया तो मदुबनी से हमारे समभादाता जुरे हुए है फिलहाल क्या कुछ स्थिती बनी हुई है और क्या पूरा मामला है अलो जी फिलहाल मदुबनी परिक्षा केंद्र में अभियर्थियों ने क्यों हंगामा किया और फिलहाल क्या कुछ स्थिती बनी हुई है अचे यहां बिहार पूरी परिक्षा होनी थी आज पर पताखी परिक्षा में सामिल होने के लिए सबीर ही आगे कुछ गारी यतायार की वजय से जाना नहीं से बसक्तों की बच्चों के बात भी हुए बच्चों की आरों करना था कि हम यहां हमको नहीं जाने लोगों को भी नहीं जाने दिया करने कि आए यहां हमको लगतार दस बच्चों से हमने बात किया है जी दस बच्चों का आरोग था कि किन अधिक्ष्छा को हम काई पार्ट ना कियेगे जाने दिरिया महर्ट दो मिनित हुआ है उसके बाब अधिक्ष्छ नहीं जान लिए कि अपने दौड़ार अमन के कुछ लोग ऐसे थे जिसको जाने दिया गया लेकि हम लोग को नहीं जाने दिया गया हमें दस बच्चों से बात करने का परिक्षार्ति आरोप लगा रहे हैं और पुलब परिक्षा करवाने की मांग कर रहे हैं मेरी कई परकार्तासथी से बात वी होए है थे थे आरोप लगाराओव नहीं कर रहे हैं प्रशासन की लापरवाही भी है और प्रशासन से यूग नहीं कर रहा है जिस वज़े से आज कई अभ्यारती परिक्षा नहीं दे पाए और इसकी वज़े से आज उन्होंने जम कर प्रशासन कीया और प्रशासन पर लापरवाही कारोफ लगाया, सहयोग नहीं करने कारोफ लगाया और सरकार से पुना परिक्षा करवाने की मांग की अब देखना यह है कि उनकी मांगे पूरी होती है या नहीं फिलाल तमाम जानकारी के लिए आपका बहुत शुक्रिया और अब ख़बर कटिहार से है जहां कटिहार के बार सोई अनुमंडल के अबादपूर्थानाचेत्र से एक वीडियो तेजी से वाइरल हो रहा है इस वाइरल वीडियो में गाओं के ही एक युवक और युवती को खूंटे से बांद कर उनकी जम कर पिटाई की जा रही है बताया जा रहा है कि ग्रामिनों ने दोनों को अपत्ती जनक हालात में पकड़ा था इसके बाद ग्रामिनों ने पंचायत लगा कर दोनों को तुगला की सजा दी आपको बता दे कि DTV वारत इस वाइरल की पुष्टी नहीं करता है तो कटिहार में ये वाइरल वीडियो बड़ी तेजी से वाइरल हो रहा है बता दे कि फिलहार कटिहार का ये वीडियो है जो कि DTV भारत इस वीडियो की पुष्टी नहीं कर रहा है क्योंकि अब तक प्रशासन की ओर से कोई भी पुष्टी नहीं की गई है इस वीडियो को लेकर और कोई भी जानकारी नहीं आई है लेकिन जहां तक खबरे आ रही हैं आपको बता दे कि खूटे से बांध कर दो प्रेमी जोड़े की जम कर पिटाई की गई और तुगला की फर्मान सुनाया गया